तो स्वागत है आपका वीकली अपडेट्स के एक और नए और फ्रेश वीडियो में। आज के इस वीडियो में बहुत सारी न्यूज़ है, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए पहली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। तो आज की पहली न्यूज़ टॉम क्रूज की तरफ से आ रही है। टॉम क्रूज की एक फिल्म आई थी नाइनटीन एटी सिक्स में, काफी बड़ी हिट फिल्म थी उस समय की, वो टॉप गन की बात कर रहा हूं मैं। इसका सीक्वल भी आता है छत्तीस साल के बाद, यानी कि दो हज़ार बाईस में, जिसने वन बिलियन का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था और टॉम क्रूज की करियर की पहली वन बिलियन ये फिल्म बनकर आई थी। लेकिन लगता है इसके थर्ड पार्ट के लिए आपको और हमें छत्तीस साल का फिर से वेट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि ऐसी ऑफिशियल कंफर्मेशन आ रही है कि इसके थर्ड पार्ट के ऊपर काम शुरू हो चुका है। फिलहाल स्क्रिप्टिंग के ऊपर काम चल रहा है। तो टॉम क्रूज के जो फैंस है, टॉप गन के जो फैंस है, उनके लिए काफी अच्छी न्यूज है। अगली जो ये न्यूज है वो किंग ऑफ पॉप फैंस के लिए होने वाली है। माइकल जैक्सन की बात कर रहा हूं मैं, जिनकी बायोपिक बनकर तैयार हो चुकी है और ये फिल्म आपको अठारह अप्रैल दो हज़ार पच्चीस को देखने के लिए मिलने वाली है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि माइकल जैक्सन का रोल कौन प्ले करने वाला है, वही तो न्यूज़ है। उनके नेफ्यू जफार जैक्सन ही उनका रोल प्ले करने वाले हैं। तो जो माइकल जैक्सन के फैंस है उनके लिए न्यूज़ स्पेशल हो सकती है। अगली न्यूज़ बॉलीवुड की तरफ से आ रही है। मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया था कि अजय देवगन की फिल्म रेड टू की शूटिंग फिलहाल स्टार्ट कर दी गई है और इस फिल्म में भी आपको अजय देवगन एक इनकम टैक्स ऑफिसर के रोल में दिखने के लिए मिलने वाले हैं और इस फिल्म को भी पिछली फिल्म की तरह राजकुमार गुप्ता ही डायरेक्ट करेंगे। लेकिन अब जो न्यूज़ आ रही है वो मेन हीरोइन के लिए आ रही है। वाणी कपूर को अजय देवगन के ऑपोजिट इस फिल्म में साइन कर लिया गया है और नेगेटिव रोल के लिए रितेश देशमुख का नाम सामने आया है। इससे पहले रितेश देशमुख एक विलन में अपना नेगेटिव रोल वो कितनी अच्छी तरीके से पेश कर सकते हैं, उन्होंने पहले ही अपने आप को प्रूव कर दिया है। तो यहां पर वो क्या कमाल करते हैं ये देखने वाली बात होगी। अगली न्यूज़ भी बॉलीवुड की तरफ से ही आ रही है। हम काफी लंबे समय से सुन रहे थे कि कृति सेनन शाहिद कपूर के साथ एक फिल्म में काम कर रही है जिसको मैड डॉग्स फिल्म प्रोड्यूस कर रहे थे, लेकिन मूवी का टाइटल अभी तक अनाउंस नहीं किया गया था। मूवी की शूटिंग भी पूरी हो चुकी थी, मूवी रिलीज को लेकर आ चुकी थी, लेकिन फाइनली मेकर्स की तरफ से इस फिल्म का टाइटल रिलीज कर दिया गया है, जो काफी अजीब और लंबा लगा मुझको। इस फिल्म का टाइटल होने वाला है तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया। हाँ, यही इसका टाइटल होने वाला है। इसका एक गाना भी रिलीज कर दिया गया जो दिखने में तो काफी अच्छा है, सुनने में कैसा है ये मुझको आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। इस वैलेंटाइन वीक को ये फिल्म थिएटर्स में आने वाली है। अगली न्यूज कंगना रनौत की फिल्म तेजस की तरफ से आ रही है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस के ऊपर तो कुछ खास कमाल नहीं कर पाई थी, लेकिन एक हफ्ते पहले ही ये ओ टी टी यानी कि जी फाइव पर रिलीज हुई थी और एक हफ्ते के अंदर ही इसने एक सौ पचास प्लस मिलियन का वॉच टाइम जनरेट कर लिया, जो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा रिकॉर्ड है। ऐसी बहुत सी फिल्में हमने देखी है जो थिएटर्स में कमाल नहीं कर पाती, लेकिन जब ओ टी टी पर आती है पब्लिक को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है और तेजस भी उन फिल्म में शामिल होती है। वो कहते हैं ना कि अच्छा कॉन्टेंट अच्छी फिल्में को पब्लिक मिली जाती है। तेजस बिल्कुल वैसी ही फिल्म है। अगर आपने फिल्म को थिएटर में इग्नोर किया है तो गलती आपसे हो चुकी है। जी फाइव पर स्ट्रीम कर रही है, डेफिनेटली इसको आप देख सकते हो। न्यू मूवी रिलीजेस की बात कर लेते हैं। इस फ्राइडे को ना मतलब थिएटर में तो मूवी का पूरी बाढ़ आ चुकी थी, बहुत सारी फिल्में लगी हुई थी। मैंने इनमें से दो मूवी को ऑलरेडी देख चुका है, दोनों के रिव्यू मैंने अपलोड कर दिए हैं। हनुमान फिल्म की बात कर रहा हूं मैं और मैरी क्रिसमस फिल्म के बारे में बात कर रहा हूं मैं। दोनों ही फिल्में बहुत ही ज्यादा अच्छी है। अगर आपको एक देसी सुपर हीरो देखना है, हमारे बजरंग बली के साक्षात दर्शन करने हैं, तो हनुमान फिल्म को आपको डेफिनेटली थिएटर में ही देखना चाहिए।
स्पेशली इसका क्लाइमैक्स वाला सीन। बहुत ही अच्छी फिल्म है, डेफिनेटली फैमिली को दिखाइए, बच्चों को दिखाइए, बच्चों को बताइए सुपरमैन, बैटमैन, स्पाइडरमैन कुछ भी नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ा सुपर हीरो है हमारे हनुमान जी। इसके अलावा मैरी क्रिसमस फिल्म भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, हमारा कि सस्पेंस, थ्रिल, टेंशन का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन है जिसको आपको डेफिनेटली देखना ही चाहिए। कहीं ये फिल्म भी आप ओ टी टी पर आओ तब देखो, आप तब आप ऐसा मत बोलो कि यार इसको थिएटर में देखना चाहिए था, ऐसा काम मत करना। थिएटर में दोनों ही फिल्में लगी हुई है, दोनों को देख डालो। बाकी दोनों का रिव्यू देखना है आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा, डेफिनेटली उसको आप चेकआउट कर सकते हो। अगली न्यूज prabhas की न्यू फिल्म kalki की तरफ से आ रही है। पहले ये फिल्म बारह जनवरी को यानी कि इसी मंथ होने वाली थी रिलीज, लेकिन मेकर्स ने इसकी रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया पर अनाउंस नहीं किया था। लेकिन फाइनली मेकर्स की तरफ से इसकी नई रिलीज डेट को रिलीज कर दिया गया है जो है मई नाइन्थ की, यानी कि नौ मई को यह फिल्म आपको थिएटर्स में देखने के लिए मिलने वाली है, जो मल्टी स्टारर फिल्म है। prabhas के अलावा इस फिल्म में दीपिका पादुकोण है, कमल हासन है, अमिताभ बच्चन है, तो स्टार कास्ट की कोई भी कमी नहीं है। कंटेंट में कितनी कमी होती है, कितना कंटेंट अच्छा होता है, ये तो मूवी देखने के बाद ही मालूम चलेगा। बाकी जो उसकी शुरुआत के पोस्टर्स आए थे उसको तो काफी ज्यादा बैकलैश मिला था। सबसे पहला जो पोस्टर आया था ना वो तो एकदम फर्जी लग रहा था, लग रहा था कि पांच या दस रुपए देकर किसी भी चंदी चोर से इसको एडिट करा दिया गया, बहुत ही फेक था वो। तो जब उसको पब्लिक का बैकलैश मिला तो मेकर्स ने उसको डिलीट मारा और एक अच्छा बेहतर पोस्टर रिलीज किया। हालांकि वो पोस्टर भी पहले पोस्टर के ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं था उसमें, लेकिन अब ये कुछ हाल ही में नए पोस्टर्स आए हैं जिसको आप देख सकते हो और बता सकते हो कि आपको ये पोस्टर्स कैसा लग रहा है और आपको kalki two eight nine eight से कितनी ज्यादा उम्मीदें हैं। अगली जो न्यूज़ है वो तमिल इंडस्ट्री की तरफ से आ रही है। आपने सुना ही होगा कि यार लोग ना भगवान को भी बेच खाएं। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ। हाल ही में नयनतारा की एक फिल्म आई थी जिसका नाम था अन्नपूर्णी। नाम तो काफी ज्यादा धार्मिक है, अन्न की देवी यानी कि हमारी अन्नपूर्णा माता। लेकिन इस फिल्म को लेकर कंट्रोवर्सी तब हो गई जब ये फिल्म नेटफ्लिक्स के ऊपर आती है। पहले तो एक दिसंबर को ये थिएटर में लगी हुई थी अपनी ऑफिशियल तमिल लैंग्वेज में, बॉक्स ऑफिस के ऊपर डिजास्टर हो गई, मतलब किसी ने पसंद ही नहीं किया और तब तक तो बात फैली नहीं थी। लेकिन जब नेटफ्लिक्स के ऊपर आई, पब्लिक ने देखा, हिंदुस्तान की जनता ने देखा, तब पब्लिक को मालूम चला यार ये फिल्म तो प्रोपेगेंडा है साफ साफ। फिल्म में ये बोला गया है एक मुस्लिम व्यक्ति के द्वारा नयनतारा के किरदार को, जो एक ब्राह्मण लड़की होती है, कि राम जी तो मांसाहारी थे, वो मांस का सेवन करते थे। मतलब कोई इंसान इतना नीचे कैसे गिर सकता है भगवान के मामले में। पब्लिक ने ढेर सारी गालियां दी मेकर्स को, नेटफ्लिक्स को। इसी कारण से ये बैकलैश को देखते हुए नेटफ्लिक्स ने अपने प्लेटफॉर्म से इस फिल्म को हटा दिया है। मैंने पहली बार सुना कि पब्लिक के बैकलैश के कारण मूवी कोई हट गई है ओ टी टी प्लेटफॉर्म से। ये अच्छी बात है, पब्लिक को बोलना ही चाहिए, अपना गुस्सा जाहिर करना ही चाहिए, क्योंकि भगवान को लेकर अपमान अब हम सहन नहीं करने वाले, कोई भी सहन नहीं करेगा। तो ये काफी अच्छी बात है, लेकिन ऐसी मूवीज बनना भयानक बात है। New movie announcement की बात कर लेते हैं। वरुण धवन, कीर्ति सुरेश साथ में एक फिल्म में साथ काम करने वाले हैं, ये बात कंफर्म हो चुकी है। संक्रांति के मौके पर इस फिल्म को अनाउंस कर दिया गया है, जिसके टाइटल के बारे में फिलहाल तो कोई जानकारी नहीं दी गई है। इस फिल्म को प्रोड्यूस करेंगे एटली और जियो स्टूडियोज दोनों मिलकर। बीच में न्यूज ऐसी भी आ रही थी कि वरुण धवन थेरी फिल्म के रीमेक में काम करने वाले हैं, तो क्या पता ये वही फिल्म हो, लेकिन फिलहाल जैसे मैंने आपको बताया कि कोई भी कंफर्म न्यूज नहीं है। लेकिन ये बात कंफर्म है कि ये फिल्म बन रही है कीर्ति सुरेश और वरुण धवन दोनों को आप साथ में देख पाओगे इस एक्शन एंटरटेनर फिल्म में।
अगली न्यूज़ भी बॉलीवुड की तरफ से ही आ रही है। Hrithik Roshan, Anil Kapoor, Deepika Padukone starring film Fighter को ट्रेलर को लेकर एक न्यूज़ आई है कि ये फिल्म का ट्रेलर आपको पंद्रह जनवरी को बारह बजे के आसपास, दोपहर के बारह बजे के आसपास आपको देखने के लिए मिल सकता है। टीजर अच्छा था, गाने कुछ खास नहीं थे और मूवी को लेकर हाइप भी इतनी ज़्यादा नजर नहीं आ रही है। अब ट्रेलर कैसा होता है, ओवरऑल मूवी कैसी होती है, ये तो मूवी को देखने के बाद ही मालूम चलेगा। बाकी हाँ, मूवी को देख लेंगे या रिव्यू करना काम है तो मूवी तो देखनी ही पड़ेगी। बाकी अगर आपको मेरा फाइटर मूवी का रिव्यू देखना है तो चैनल पे नए हो, ये वीडियो यूजफुल लग रही हो तो सब्सक्राइब करके याद से जाना। अगली न्यूज़ की ओर, आखिरी न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। तो आज की आखिरी न्यूज़ में बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत सारी फिल्मों के कलेक्शंस के बारे में आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले जो पहले की जो मूवीज थी जो रिलीज हो चुकी थी उसके बारे में बात कर लेते हैं। सलार का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन सात सौ बारह करोड़ प्लस का हो चुका है। बहुत ही बहुत ही अच्छे नंबर से इसको आप बोल सकते हो। दूसरी ओर सलार के साथ ही जो सलार वर्सेस डंकी चल रहा था, डंकी का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन चार सौ बीस करोड़ के आसपास का रहा है, जो दोनों ही फिल्मों को आप ठीक कलेक्शंस कह सकते हो। हालांकि दोनों ही फिल्मों का रिव्यू मैंने किया हुआ है, जिसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, डेफिनेटली उसको आप देख सकते हो। आपको दोनों मूवीज में से कौन सी बेहतर लगी थी कमेंट बॉक्स में मुझको आप बता सकते हो। हालिया रिलीज बॉक्स ऑफिस की बात कर लेते हैं। हनुमान फिल्म ने पहले दिन वर्ल्ड वाइड की बात करें तो बीस करोड़ प्लस का कलेक्शन किया है। बहुत ही छोटे बजट की फिल्म है, उसके हिसाब से ये नंबर्स बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। हिंदी कलेक्शंस की बात करें तो पहले दिन दो पॉइंट एक पाँच करोड़ का इस फिल्म ने अपना हिंदी का कलेक्शन किया है और word of mouth of course positive ही थे। और दूसरे दिन इसका कलेक्शन दुगना हो जाता है, यानी कि चार करोड़। इस तरह दो दिन में हिंदी का कलेक्शन छह करोड़ प्लस का चले जाता है। और आज के दिन यानी कि संडे के दिन इसका कलेक्शन दुगना भी हो सकता है, यानी कि टोटल तीन दिनों का वीकेंड कलेक्शन बारह करोड़ प्लस का हो सकता है, जो छोटी बजट फिल्मों के लिए हिसाब से बहुत ही अच्छे नंबर्स हैं। इसी के साथ रिलीज हुई Katrina Kaif, Vijay Sethupathi starring film merry Christmas की जहां तक बात करें तो देखो मूवी अच्छी है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और जैसे कि हमेशा मैं बोलता हूं, बॉक्स ऑफिस के ऊपर जो नंबर्स आ रहे हैं उससे ये डिसाइड नहीं होता कि मूवी कितनी अच्छी है कितनी बुरी है। हमने बुरी मूवीज के भी अच्छे कलेक्शंस देखे हैं और अच्छी मूवीज के भी बुरे कलेक्शंस देखे हैं और इस मूवी के साथ फिलहाल वैसा ही चल रहा है। पहले दिन की बात करें तो दो पॉइंट दो पाँच करोड़ का इसने अपना हिंदी कलेक्शन किया, क्योंकि मूवी शायद केवल हिंदी में ही लगी है, I think Telugu में भी लगी है शायद, लेकिन फिलहाल मैं हिंदी की बात करने वाला हूं। मैं हिंदी में किया लगभग दो पॉइंट दो पाँच करोड़ का कलेक्शन और दूसरे दिन ऑफकोर्स बढ़ोतरी होती है कलेक्शन में, क्योंकि मूवी अच्छी है, थोड़ा बहुत वर्ड ऑफ माउथ फैलता भी है। तीन करोड़ प्लस का इसने कलेक्शन किया दूसरे दिन। इस तरह दो दिन कलेक्शन हो जाता है पांच करोड़ के आसपास और संडे के दिन भी डेफिनेटली इसका कलेक्शन बढ़ने ही वाला है। तो धीरे धीरे मूवी अपने आगे बढ़ रही है। बाकी मूवी अच्छी है और जितने भी मूवीज के नाम मैंने आपको अभी इस लिस्ट में बताए हैं सभी का रिव्यू आपको आई बटन मिल जाएगा। नहीं भी दे पाऊंगा तो चैनल में लिंक है और डेफिनेटली आप देख सकते हो। तो आज के इस न्यूज में फिलहाल इतना ही। वीडियो यूजफुल लगे, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी अगले नए और फ्रेश वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बाय।
But I managed for a love story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just.